रादे रादे जो मित्तर जुड़गे हैं उनको भी रादे रादे जो नहें आएंगे उनको भी रादे रादे तो मैं आपको एक बहुत अच्छी कहानी सनाने लगाऊं क्रिशन भगवान और सुदामा की इतना तो आप जानते हैं कि प्रिशन भगवान और सुदामा की बहुत मितरता थी बहुत अधिक मितरता थी यह कहानी सुनकर आपको ना दो पल की खुशी मसूद होगी कहानी पूरी सुनना इस कहानी में आपको बहुत खुशी होगी यह मैं टाइम निकाल कर आपके लिए कहानी मुझे बड़ी पराणी मेरे रिष्टदार किसी दाधी बगैरा ने सनाई थी तो मेरे आपके साथ वो कहानी शेयर करना चाहता हूं मैं आपसे कहानी तो कहानी यह है कि जब सुदामा के उपर बहुत गृबी चाही थी बहुत गृबी तो उसकी बीबी उसको रोख ब लेकिन उसका एक नियम था क्रिशन भुगवान के लिए कि वो बिख्षा मांगने जाता था पाँच जगह उसका जितना भी आधा होता था वो क्रिशन भुगवान जी को चड़ा देता था और आधा से अपना परिवार पालता था तो ये चीज रोज क्रिशन बगवान वहां से देख रहे थे साथ में राधा जी भी देख रहे थे रुकमन नहीं राधा जो भी हैं सबी बैटी वही थी सबी देख रहे थी उनको तो वो प्रिक्षा ले रहे थे उनकी एक दिनों को ना सिर्फ पूरे पांच के पांच गरों में कुछ नहीं मिला तुदामा जी को पांच गरों में गे पांच के पांच किसी गर में कुछ नहीं मिला उनको आखिर बार आते वक्त उन्होंने देखा कि एक जगा चींटियां जहां लोग चींटियों को डालते हैं न दाने वहां उनको दो चावल के दाने मिले वो दो दाने उठा के ले आए अब उपर से क्रिशन बगवान और लक्षमी मादा जो अबतार थे वो देख रहे थे उनको वो देख रहे थे कि आज इनकी इसकी प्रिक्शा ली जाएगी क्योंकि ये आदा जो होता है वो मेरे को दे देता जब वो गर में गे तो उन्होंने अपनी बीवी को एक दाना चावल का उन्होंने अपनी बीवी को दे दिया और एक दाना जो था ना वो क्रिशन बगवान के आगे चड़ाने के लिए जाने लगे तो उसकी बीवी ने उनको बोला आज दो दाने मिले हैं चार बच्चे हमारे हैं और आज भी आप कहता है नहीं ये मैंने अपने आप से अपनी आत्मा से प्रण लिया हुआ है कि जो भी जितना भी पांच गरों से मुझे मिलेगा आदा मैं क्रिशन बगवान जी को चड़ाओंगा अर्पित करूँगा तो हुआ उनकी जो बीवी थी सुदामा की बीवी थी उन्होंने यो एक दाना है ये वी उनको दे दो मेरा क्या बनेगा बच्चे तो बैसे भी सोही हुएं आप वो सुबह ही मांगेँगे तो उन्होंने वह दोनों दाने जब क्रिश्न बगवान के चरना नहीं तो वह सीथे बिश्णु मुगान के हाथों में आए तो आप ये वाला पल खुद सोचो कितनी खुशी बगवान को हुई होगी और मुझे लगता कि आप इस वक्त ये वाला आपके चेहरे पे भी मुस्क्राट यही खुशी होती है आप बोलते हैं इतने पैसों से खुशी नहीं अभी आप के चेहरे पे खुशी आई है थोड़ी सी खुशी आई है लेकिन ये खुशी आपके लिए यही खुशी होती है तो बगवान ने वह दोनों दाने अपने अपने पास रखे और उसमें से भी एक दाना लक्ष्मी मता को दिया और एक दाना खुद खाया और साथ में बचन क्य पूरा जितना धरती थी क्या जानवर क्या पक्षी क्या कुछ भी सब को ऐसा लगा कि पेड़ बर गया सुदामा को सुदामा की बीवी को बच्चों को सब उठ गये उन्होंने कहा कि ऐसे लग रहा है जैसे हमने कोई बहुत ज्यादा खाना खाया बहुत पकवान खाया तो ये ख्रिशन भुग्वान की शक्तिय है अब लक्ष्मि माता ने कहा कि अब उनकी इतनी प्रिक्षा क्यूँ लेन है कि नहीं है, जब तक यह पूबच्पन का बच्पन की एक कहानी है को भी मैं कभी सनाऊं गा ऽुदामा ने चोरी करके उनके चापल वह शिराब outta ता पे dis दोस्त को बचाने के लिए लेकिन क्रिशन बगवान ने कहा था कि तुभी इतने दिन दिलिटता ये उसको शिराब मिला था तो अगले दिन वह फिर पांच घरों में गया क्रिशन बगवान ने बहला ये आखरी आज मैंने फिर द्वारा प्रिक्षा लेनी आनकी तो उन्होंन अन्होंने क्या किया एक उरत को बेश बदल कर बीचा लखा अन्होंने कहा कि सामने एक शौकार का घर है वाहना पर खीर तो तो ऍश्कन परक्वींत गरआ है कि इसक करके बुरवले आ है सारी खीर पकवान सब कुछ मिला लेकिन उसी वक्त वहां पे बहुत सारे गुंडे आगे डाकू आगे उस जुमने में डाकू बोलते थे सब रचा रचा आया क्रिशन भगवान का था उनने गोडों के साथ उसके उपर मसल दिया उसका सारा समान गिर गया सब कर गया तो सदाम उसको भी लगा कि अब मेरे को क्रिशन भगवान ज्यादा प्रिक्षा ले रहे हैं तो वो फिर गे थोड़ा से चावल लेके अपने साथ वहां पे आगे आपको पता ही होगा दौरका में जाके उन्होंने बड़ा उनका विनंदन किया उनके पाउं दोए सब कुछ किया एक चावल की मुठ्ष से उन्होंने पूरा संसार के सुक दे दिये दूसरी से उन्होंने जब कहा कि जितना भी जम लोग है सब तुमारा अभी तीसरी जब लेनी थी तो पूरा पता लोग सब उनको दे देना था तो वो लक्ष्मी मादा ने उनको रह दिया तो रादे रादे जैश्री कृष्णा जुरूर लिखना जो भी बाद में मेरी कहानी सुनेगा अभी किसी के पास टाइम नहीं होता तो मेरे पास था मैंने टाइम में ये कहानी सना दी है रादे रादे की आपने रादे रादे का कमेंट जुरूर करना तो रादे रादे जुरूर कर देना ज